गाइज आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके की, आप देख पा रहे हो कि इस फोटो के अंदर डार्क सा टोन है, डार्क ब्लैक एंड ब्लू सा टोन है। तो इस तरीके की फोटो एडिट करना सिखाएंगे एकदम चुटकियों में। आपसे रिक्वेस्ट है कि बस वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो पूरा देखने के बाद आप हंड्रेड एंड वन परसेंट इस तरीके की फोटो एडिट करना सीख जाएंगे। एंड लास्ट में आप तो अपनी फ़ोटो को सिर्फ एक क्लिक में ही एडिट कर लेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, आप बिल्कुल ध्यान से देखिए, अच्छे से आप सीख जाएंगे। सो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हाँ तो गाइस देख पा रहे हो कि हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हैं एंड गैलरी से हमने इस फोटो को ओपन कर लिया है। अब आपको सिंपल से कुछ भी नहीं करना, इस फोटो को यहाँ सेंड पे क्लिक करना है एंड इसको आपको ओपन कर लेना होगा लाइटरूम ऐप के अंदर। तो अभी हम इसको ऐड टू एलआर कर लिए। अब ये फोटो हमारी इजीली Lightroom ऐप के अंदर ऐड हो चुकी है। ऊपर से इसे स्क्रॉल करना, आपको नोटिफिकेशन एक मिल जाएगा, इस पर टैप करना है एंड आप पहुँच जाओगे Lightroom ऐप के अंदर। आपको यहाँ ऑल फोटोज़ पे क्लिक करना है। जो भी आपकी फ़ोटो रहेगी आपको अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट करना है। लाइक हमें इस फोटो को एडिट करना है, हमने इस फोटो को यहाँ Lightroom ऐप के अंदर ओपन कर लिया है, ठीक है। तो गाइज यहाँ फोटो को ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ सबसे पहले फ़ोटो में लाइट की एडजस्टमेंट करनी है। इसके लिए आप इस लाइट वाले टूल का यूज कर सकते हो। यहाँ हम कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू प्लस सिक्स के आसपास रख लेंगे एंड हाईलाइट्स की वैल्यू माइनस एट कर लेंगे। शेडोज आपको दिख रहा होगा, शेडोज को भी थोड़ा सा कम कर लेते हैं। वाइट्स की वैल्यू कम करके लगभग माइनस थर्टी के आसपास कर लेंगे। ब्लैक्स दिख रहा होगा, ब्लैक्स को बिल्कुल हल्का सा लगभग इतना कम करेंगे, आप देख पा रहे हो। ब्लैक्स को लगभग माइनस टेन या इलेवन के आसपास कम करेंगे। एंड uh, इतना सेटिंग हो जाने के बाद आपको यहाँ से जाना है कलर वाले टूल के अंदर। एंड कलर वाले टूल के अंदर आने के बाद गाइज यहाँ से आपको टेम्प को बढ़ा देना है, टेम्प को लगभग प्लस एट कर लेना है एंड टिंट की वैल्यू माइनस फोर कर लेना है। एंड इतना सेटिंग हो जाने के बाद आपको यहाँ से जाना है मिक्स टूल के अंदर। एंड मिक्स टूल Lightroom में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप मिक्स टूल को नहीं समझ पाते हो तो आप किसी तरीके से अपनी फ़ोटो को एडिट नहीं कर पाओगे। तो आप मिक्स टूल को बड़े ही ध्यान से समझिए, आप इजीली समझ जाएंगे। आपको यहाँ से जाना है ये वाले कलर के अंदर, ये देख पा रहे हो ऑरेंज कलर है एंड ऑरेंज कलर बेसिकली हमारे स्किन का कलर होता है। तो ऑरेंज कलर का हम सेचुरेशन थोड़ा कम कर लेंगे ताकि हमारा स्किन जो है, मतलब जो रेड रेड बना हुआ था वो कम हो जाए और वाइट हो जाए। अब यहाँ लुमिनेंस को बढ़ा देंगे ताकि हमारे स्किन पे ब्राइटनेस आ जाए। आप देख पा रहे हो इतना काम हो गया। एंड गाइज इतना हो जाने के बाद थोड़ी सी इसकी ह्यू को राइट साइड की तरफ रखेंगे एंड यहाँ से जाएंगे इस कलर के अंदर, ये देख पा रहे हो ग्रीन कलर है, इसकी ह्यू को पूरा लेफ्ट साइड की तरफ करना है एंड यहाँ से सेचुरेशन को पूरा जीरो करना है। अब आपको कुछ इस तरीके से ही येलो कलर को लेना है एंड येलो का भी सेचुरेशन कुछ इस तरीके से पूरा जीरो कर लेना है, मतलब माइनस हंड्रेड कर लेना है। आप देख पा रहे हो कि इस फोटो के अंदर अभी डार्क ब्लैक सा टोन आ गया है, लेकिन अभी हमें इसमें ब्लू सा भी टोन ऐड करना है। अभी हम एक्वा कलर में आएंगे एंड इसका भी सेचुरेशन कम कर लेना है। यहाँ ब्लू कलर दिख रहा होगा, इसका भी सेचुरेशन कम कर लेना है। अब ये जो पर्पल एंड मैजेंटा कलर जो दो आपको लास्ट में दिखेंगे कलर, इन दोनों का तो कंपलसरी है, सेचुरेशन आपको पूरा कम कर लेना ही है।
अब आपको रेड वाले कलर में आना है। रेड का सेचुरेशन थोड़ा सा बढ़ा देंगे ताकि हमारे लिप्स पे जो कलर फेड हुआ वो रिकवर हो जाए। एंड थोड़ा सा और सेचुरेशन को कम कर लेते हैं ऑरेंज का, लगभग इतना। एंड इतना काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट लग रहा है। एंड यहाँ से गाइस हम येलो का सेचुरेशन के साथ थोड़ा सा लुमिनेंस को कम करेंगे एंड यहाँ भी लुमिनेंस को कम करेंगे एंड इसको डन कर लेंगे, ठीक है। डन कर लेने के बाद एक बार फोटो देखना, ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। फोटो के अंदर अभी से ही आपको काफ़ी ज़्यादा चेंजेस दिख रहा होगा, लेकिन अभी हमें इसमें जो खाली सा स्काई सा जो कलर है, मतलब जिसमें वाइट वाइट पार्ट है, उसमें अभी हमें ब्लू का टोन डालना है। इसके लिए हम जाएंगे इस मास्क वाले टूल में, इस प्लस वाले आइकॉन पर क्लिक करना है, यहाँ से जाना है कलर रेंज में। कलर रेंज में जाने के बाद आपको ये स्काई को कुछ इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। हमने सेलेक्ट कर लिया। रिफाइन आपको दिख रहा होगा, इसे आपको अपने अनुसार सेट कर लेना है। लगभग हम इसको इतना रख लेते हैं एंड इसको अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। अब गाइस आपको जाना है कलर वाले टूल के अंदर एंड यहाँ आने के बाद कलर पर कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करके जो भी आपको कलर लाइक रखना हो वो कलर आप यहाँ से इजीली सेलेक्ट करके रख सकते हो। मेरे को तो यहाँ जैसे ब्लू कलर रखना है तो मैंने ब्लू कलर यहाँ सेलेक्ट कर लिया एंड इस तरीके से ब्लू कलर को मैंने रख दिया यहाँ। एंड टेम्प की वैल्यू कम कर लेंगे, यहाँ टिंट की वैल्यू भी थोड़ी सी लेफ्ट साइड की तरफ रख लेंगे एंड सेचुरेशन थोड़ा सा बढ़ा लेंगे लगभग इतना एंड इसको डन कर लेंगे। अब एक बार फोटो देखना गाइस, ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। फोटो के अंदर देख पा रहे हो कि डार्क ब्लू सा टोन, मतलब कि ब्लैक एंड ब्लू सा टोन जो है कितना मस्त लग रहा है एंड फोटो भी दिखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। अब आपको चलना है डिटेल वाले टूल के अंदर एंड यहाँ आने के बाद आपको शार्पनिंग को बढ़ा देना है। शार्पनिंग को लगभग यहाँ से इतना आपको रख लेना है, लगभग 39 के आसपास। details की वैल्यू 36 कर लेंगे। नॉइज़ रिडक्शन की वैल्यू यहाँ 29 के आसपास बढ़ा लेंगे। कॉन्ट्रास्ट की भी वैल्यू बढ़ा लेंगे एंड कलर नॉइज़ रिडक्शन भी बढ़ा लेंगे लगभग 40 के आसपास। एंड यहाँ हम details की वैल्यू 69 कर लेंगे, स्मूथनेस बढ़ा लेंगे। अब गाइस आपको कुछ भी नहीं करना, इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर जाना है। यहाँ हम टेक्सचर को बढ़ा लेंगे लगभग प्लस टेन के आसपास एंड यहाँ क्लैरिटी को माइनस फोर कर लेंगे एंड विग्नेट को थोड़ा सा माइनस साइड रखेंगे ताकि फोटो में डार्क सी टोन रहे एंड यहाँ डी एच की वैल्यू प्लस फोर कर लेंगे, ठीक है। इतना सेटिंग हो जाने के बाद मिड पॉइंट को भी माइनस के साइड रखेंगे एंड फेदर को थोड़ा सा प्लस कर लेंगे लगभग इतना। एंड अब गाइस आपको कुछ भी नहीं करना, इस ऑप्टिक्स वाले बटन पे क्लिक करके इन दोनों को सिंपल से आपको ऑन कर लेना है। एक बार हम आपको फाइनल फ़ोटो दिखाते हैं बिफोर आफ्टर, ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। अब गाइस कुछ भी नहीं करना, जस्ट आपको इस शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर लेना है। ये फोटो गैलरी में आपका इजीली सेव हो जाएगा। सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। I will see you in the next video guys, love you all, take care, bye bye.